हाँ तो आने वाले साल में हम छह हजार करोड़ रुपए एमएलए खरीद, माफ कीजिएगा हमारी पार्टी का बजट है।
नमस्कार, आदाब and welcome. This is Sarthak and you are watching the Sunday show. वो शो जहां हम करते हैं न्यूज की बात एंटरटेनमेंट के साथ। अगर आप नए हैं तो इस शो में हम हफ्ते की सबसे कंट्रोवर्शियल, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे फालतू न्यूज एक साथ डिस्कस करते हैं और बाद में उसी न्यूज पर रिएक्ट भी करते हैं और वही इस शो को इतना खास बनाता है। देखो, शादी की बात करें तो Kiara की हो गई, Rakhi की टूट गई, यही हुआ इस हफ्ते। देखो, बॉलीवुड एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा और Kiara आडवाणी काफी टाइम से डेट कर रहे थे, तो इनकी शादी होना it was expected, लेकिन Rakhi की शादी टूटना, well don't blame me, it was also expected.
ये भी ठीक है।
देखो, Rakhi Sawant is the living example of the fact कि आदमी टीवी पर आने के लिए कुछ भी करता है। परदेसिया से ये लाइमलाइट में आई थी, मैं हूं ना में इन्होंने एक रोल किया था और ऐसा नहीं है कि करियर में इस एक्ट्रेस ने नाम नहीं कमाया, काफी आइटम नंबर्स किए, काफी ज्यादा सक्सेसफुल भी थी एक पॉइंट पर। लेकिन फिर जैसे जैसे टाइम बीतता गया इनकी करियर की गाड़ी ऐसे ऐसे टर्न मारी जैसे ड्राइविंग सीट पर सलमान खान बैठा हो।
मैं आ जाऊं क्या?
भाई पिछले कुछ टाइम से ये कुछ भी करने लगी है,
जो लगाएगा गोदरेज का ताला वही बन पाएगी बॉलीवुड की बाला।
कभी कोई औंधा पौंधा कॉस्ट्यूम पहन लेगी,
तो आज मैं आपको सिखाऊंगी बैले डांस। टक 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 टक।
ये तो कुछ भी नहीं है, ये देखो। कभी ये दीपक कलाल के साथ इश्क लड़ा लेती है,
मैं Rakhi Sawant कलाल बनने वाली हूँ।
या Rakhi
दलाल, दलाल या कलाल?
कलाल।
कभी रेसलर बन जाती है, कभी योगी जी को प्रपोज कर देगी, कभी जीसस की डिसाइपल बन जाएगी,
कि मैं जब भी प्रभु का नाम लेती हूँ, मेरे यीशु का नाम लेती हूँ, मेरे जीसस का नाम लेती हूँ, तो मेरी सारी तकलीफें दूर हो जाती हैं।
कभी बुर्का पहन लेगी, मतलब ड्रामा बट सेक्युलर। मुझे पर्सनली सबसे funny इंस्टेंस तब लगता है जब नवजोत सिंह सिद्धू को किसी ने Rakhi Sawant से कंपेयर कर दिया। अब ऑब्वियसली आप इतने बड़े पॉलिटिशियन को Rakhi Sawant से कंपेयर करोगे तो ऑफेंड तो होगा ही ना। हाँ तो Rakhi Sawant ऑफेंड हो गई।
मेरा नाम लोगे ना तो तुम्हारा चड्डा उतार दूंगी।
कहने का मतलब ये कि Rakhi Sawant hardly misses any opportunity to be in the limelight. अच्छा, आपको राखी का स्वयंवर याद है? एक पूरा शो हुआ था जिसमें राखी को अपना पति ढूंढना था। 2009 में पब्लिक के लिए वो शो खत्म हो गया। टर्न्स आउट राखी के लिए वो आज भी चल रहा है। उसके बाद इस औरत ने पता नहीं कितनों से शादी की, कितनों से divorce किए। On this day Rakhi has more marriages than movies. अब लेटेस्ट केस हुआ उनके husband slash ex husband Adil Khan Durrani से। पहले पता चला कि भाई आदिल नाम का एक लड़का है जिसको राखी हमारी प्यारी डेट कर रही है, और लोगों को लगा कि भाई इतने controversy और इतने ड्रामा के बाद finally she has found her man. काफी टाइम तक डेट चली, फिर राखी ने बोला शादी हो गई, फिर पता चला शादी नहीं हुई, लेकिन फिर अल्टीमेटली शादी हो गई और अब शादी, अरे यार और अब ये ड्रामे किए जा रही है, मीडिया खूब अटेंशन दे रही है, पब्लिक को खूब मजा आ रहा है।
दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे।
देखो jokes apart, considering the fact कि Rakhi Sawant ने अपना पूरा करियर एंटरटेनमेंट के लिए बनाया और काफी ज्यादा आप जो इसको उल जुलूल हरकतें मानते हो वो इनके लिए एंटरटेनमेंट और लाइमलाइट का एक जरिया है, ये अभी भी वही कर रही है। पॉइंट ऑफ एडवाइस, इसको सीरियसली मत लेना, इनका चलता रहता है, चलता रहेगा। और राखी को तो फिर भी लाइमलाइट मिल रही है, जो कबीर सिंह का दिल टूटा उसका क्या? हाँ यार, प्रीति को टच कर लिया किसी ने, सिद्धार्थ मल्होत्रा। एक और जो जेन्युइन शादी हुई इस हफ्ते वो थी Kiara और सिद्धार्थ मल्होत्रा की। जैसलमेर में शादी हुई, बड़ी क्यूट क्यूट पिक्चर आई, वही अमीरों वाली हरकत, और लोगों ने खूब मजे लिए। चारों तरफ सिड Kiara सिड Kiara, ओ भाई देखो यार, मैंने भी मेन सेगमेंट में यही लिया है, हमारा देश ही ऐसा है, कोई एक बॉलीवुड की वेडिंग हो, हर हेडलाइंस जो है शैडो हो जाती है। When everyone is congratulating Advani for win over Shershaah, कोई शादी में फूफा ही बना दो। ताकिर खान ने फोटो शेयर करते हुए ट्वीट किया, Bollywood set such unrealistic wedding expectations, शादी की फोटोज उसी दिन कौन सा फोटोग्राफर देता है? हाँ यार, हमारे मम्मी पापा को तो एक एक महीने बाद एल्बम मिली थी और मेरी तो एक भी फोटो नहीं आई उसमें। बॉलीवुड वेडिंग्स भी लाइक शाही पनीर, पनीर पसंदा, पनीर लबाबदार, पनीर कढ़ाई। एक तो सबकी ड्रेसेस सेम रहती हैं, ये हमको महंगे लहंगे खरीदवा रहे हैं, खुद एक दूसरे से उधार में पहन रहे हैं, बता रहा हूं मैं। Sidharth Kiara wedding, ex got married, second ex got married, second ex का ex boyfriend got married, second ex का एक्स बॉयफ्रेंड की वाइफ का एक्स is getting married. You इतना मजाक उड़ा लो सलमान खान के लिए एक पॉइंट पे दुख तो होता है। देखो सिमी ने ट्वीट किया, सारा I don't like marriage as a concept निकल गया मेरा ये देख के। एक तो ये सेलिब्रिटी कपल की वेडिंग देखकर ना लड़कियों के इतने एक्सपेक्टेशन सेट हो जाते हैं, लड़कों को कोई फर्क नहीं पड़ता, लड़कियों को मिल जाते हैं वेडिंग गोल्स। अरे भैया बॉलीवुड कपल है, बहुत पैसा है उनके पास, अपना यहाँ पर शादी में शाही पनीर ही बच जाए वही बड़ी बात हो जाती है। चलिए अब बढ़ते हैं इस हफ्ते की न्यू क्या है,
लाइक सब्सक्राइब मांगने आए, वो वैसे नहीं देते ना, तो मैंने सोचा गेटअप में आके मांग लूं।
एक ये यूट्यूबर लोग मांग लो,
अल्लाह भगवान जीसस जिसके नाम पे देना हो लाइक सब्सक्राइब दे दे बाबा।
हाँ चलो हो गया, भाग यहाँ से। अरे यूट्यूबर लोग लाइक सब्सक्राइब की भीख ही मांगते रहते हैं, कर दो यार आप थोड़ा लाइक, देख आप तो बड़े आदमी हो। इस हफ्ते की सबसे बड़ी खबर आई Turkey देश से, जहां पर 6 फरवरी को एक बहुत बड़ा भूकंप आया जिसकी रेक्टर स्केल पर तीव्रता 7.8 थी। अमूमन अर्थक्वेक ऐसे ही मेजर किए जाते हैं, 6.5 के ऊपर अगर कोई रेक्टर स्केल पर अर्थक्वेक है तो उसकी तीव्रता तेज मानी जाती है, और 7 के ऊपर अगर गया तो हर पॉइंटर पर अर्थक्वेक और ज्यादा डेवास्टेटिंग होता जाता है। यह भूकंप मेजरली Turkey और सीरिया देश में आया, जिसमें अब तक बाईस हजार लोगों की मौत ऑलरेडी हो चुकी है और यह माना जा रहा है कि 30 से लेके चालीस हजार तक ये डेथ टोल पहुंच सकता है। सोशल मीडिया पर कई सारी ऐसी फोटोज और वीडियोस वायरल हो रही हैं जो लोगों का दर्द बयां करती है, और उसमें सबसे दर्दनाक एक जो मैंने देखी जिसमें एक फादर अपनी बेटी का हाथ पकड़े हुए बैठा हुआ है, उसकी बेटी मलबे में दब चुकी है, प्रोबेबली she is dead, और वो उसका हाथ पकड़कर बैठा हुआ है, सब कुछ तबाह हो चुका है। अगर आपको नहीं पता तो एक अर्थक्वेक तब आता है जब सतह के कई किलोमीटर नीचे टेक्टोनिक प्लेट्स टकराती हैं और उनसे जो एनर्जी निकलती है वो सतह तक आते आते कंपन पैदा करती हैं और उसकी वजह से एक भूकंप आता है। अब इसमें घबराने वाली बात यह है कि अर्थक्वेक को प्रिडिक्ट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है। बस ये बता दिया जाता है कि ये एक एरिया है जो अर्थक्वेक प्रोन है। जैसे TURKEY की जिस जगह में आई वहां बोला जाता है कि ये एनाटोलियन प्लेट पर है और वो एक अर्थक्वेक प्रोन जोन है। और ऐसे ही हमारे इंडिया में हालत है हिमालयन बेल्ट की, ये भी एक अर्थक्वेक प्रोन जोन माना जाता है। खैर इन दिनों TURKEY के जो लोग हैं वो काफी ज्यादा परेशानी में है, कई ज्यादा मुल्क हैं जो आके TURKEY की मदद कर रहे हैं। आप भी अपने इंडिविजुअल लेवल पर हेल्प करना चाहें तो कर सकते हैं। आप Turkish Embassy में relief supplies भिजवा सकते हैं। कैसे भिजवा सकते हैं उसकी सारी डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जाके पढ़ सकते हैं। अच्छा, क्या आपको अग्निवीर स्कीम याद है? हाँ, वही स्कीम जिसकी वजह से इस साल काफी ज्यादा प्रोटेस्ट पिछले साल हुआ था।
अरे वो तो पिछले साल था ना?
तो हाँ यार, 2023 चल रहा है अब तो। हमारी इंडियन आर्मी ने हाल ही में अग्निवीर रिक्रूटमेंट प्रोसेस में थोड़े बदलाव किए हैं। पहले अगर किसी को सेना में भर्ती होना था तो तीन स्टेजेस होती थी। पहले एक फिजिकल टेस्ट होता था, फिर एक मेडिकल टेस्ट होता था और फिर होता था सीईई यानी कि कॉमन एंट्रेंस एग्जाम। लेकिन फिर भर्ती में इतने लोग आ रहे थे कि एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे बहुत ज्यादा रिसोर्सेज का इस्तेमाल हो रहा था, इसलिए इसमें बदलाव किया है और अब पहले कैंडिडेट्स का सीईई यानी कि कॉमन एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा और उसको जो पास करेंगे उनका होगा फिजिकल टेस्ट और फिर मेडिकल टेस्ट। तो अगर आपका कोई दोस्त आर्मी में भर्ती होने की सोच रहा है तो उसे बता देना। और अगर आप, यार तुम्हें तो पंखा ऑन करने में मौत आती है, अगर आपके पास कोई भी होम लोन है, कार लोन है या कोई भी आपकी ईएमआई चलती है तो अगली बड़ी खबर है आपके लिए, और वो ये कि इस हफ्ते आरबीआई ने रेपो रेट को 25 बेसिस पॉइंट से बढ़ा दिया है। अब आप बोलोगे कि चिरकुट मुझे उससे क्या मतलब, मेरा अकाउंट तो एसबीआई में है, है ना? चिरकुट बोलोगे मुझे, ठीक है।
साला नौटंकी, खड़ी खड़ी ड्रामा करता है।
देखो आरबीआई का रेपो रेट बढ़ाना सीधा आप पर असर डालता है। दो मिनट दो बताता हूं कैसे। देखो जैसे हर बाप का एक बाप होता है, वैसे ही हर बैंक का एक बैंक होता है जिसे हम कहते हैं आरबीआई। ये बैंक को लोन देता है और बैंक आपको लोन देता है। और जब जब आरबीआई बैंक्स के लिए रेपो रेट बढ़ाता है तो उसके बदले में बैंक्स आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं, मतलब कि अब आपकी ईएमआई और महंगी हो जाएगी। मतलब होम लोन, कार लोन और महंगे होने वाले हैं, तो चेक कर लेना आपकी जेब और जेब वाला एरिया दोनों फटने वाले हैं।
Oh my God.
अगली बड़ी खबर है प्लास्टिक को लेकर, माइक्रोप्लास्टिक। मतलब माइक्रोप्लास्टिक यानी कि प्लास्टिक के बहुत छोटे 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 टुकड़े, और ये हाल ही में माइक्रोप्लास्टिक पॉल्यूशन के नाम से जाने जाते हैं। प्लास्टिक के इतने छोटे टुकड़े जो डिटेक्ट करना मुश्किल हो चुके हैं, और हाल ही में ये बड़ी प्रॉब्लम उभर कर सामने आई। ये हमारे इंसान के खून में पाए गए हैं, वाटर बॉडीज में पाए गए हैं, ग्लेशियर्स में पाए गए हैं, और अब साइंटिस्ट ने बताया है कि माइक्रोप्लास्टिक इंसान की नसों में भी पाए गए हैं, यानी कि हमारे जो ब्लड वेसल्स के अंदर जो हमारे वैस्कुलर टिश्यूज हैं इनमें भी माइक्रोप्लास्टिक्स मिले हैं।
खुजली बहुत होती है। And no points for guessing, जैसे प्लास्टिक हमारी बाहर की बॉडीज के लिए खतरनाक है, वैसे हमारी अपनी बॉडी के लिए भी खतरनाक है। और देखो, जिस हिसाब से हम आजकल प्लास्टिक पर डिपेंडेंट हो चुके हैं, आप खास कुछ कर नहीं सकते इस बारे में। बस छोटी-छोटी चीजें करो, जैसे कि प्लास्टिक यूजुअली अवॉइड करो, गर्म खाना जो है वो प्लास्टिक में मत खाओ, मतलब कि एहतियात बरतो थोड़ा। एती एहतियात यार क्या कार्टून आदमी है ये। अगली बड़ी खबर आई पाकिस्तान से, जहां पर वहां के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ का इस हफ्ते इंतकाल हो गया। नाउ वन कैरेक्टर जो ना सिर्फ पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में बल्कि इंडो पाक रिलेशन में भी काफी सिग्निफिकेंट रहे थे। कहा जाता है कि कारगिल युद्ध इन्हीं की वजह से हुआ था। अपने टाइम पर बहुत पावरफुल थे, देश चलाया, तख्ता पलट किया, अल्लाह ताला इन्हें जन्नत अता फरमाए, लेकिन धोनी के बाल कटने से नहीं रोक पाई है।
If you were to take my opinion, you look good in this haircut. Don't have a haircut.
अगली न्यूज है एंटरटेनमेंट से, जहां एसआरके की पठान, जो भाई बहुत ज्यादा सुपरहिट हो चुकी है, जिसे बॉक्स ऑफिस में रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, अब ये बजरंगी भाईजान को पीछे छोड़कर second highest grossing Bollywood movie बन गई है। कहां 100 करोड़ पर मूवी हिट हो जाती है, ये मूवी 800 करोड़ कमा चुकी है और जैसा चल रहा है तो अपने लाइफ टाइम में इजीली 1000 करोड़ से ज्यादा कमा लेगी। अगर आप मूवी देखा है तो अच्छा है, नहीं देखा है, देखने का प्लान बना रहे हो तो देखने से पहले मेरा ये रिव्यू देख लेना। 1000 करोड़ मूवी 1000 रुपए मैं भी कमा लूं। अच्छा, आखिरी खबर है स्पोर्ट्स से रिलेटेड, जहां क्रिकेट में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में चल रही है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी उर्फ बीजीटी। अब ये बीजीटी इंटरनेशनल टूर्नामेंट में एक बड़ा इवेंट माना जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि इसमें दो सबसे best test playing nations India and Australia compete करते हैं, और खासकर हमारे कोहली भाई साहब के आने के बाद तो एग्रेशन लेवल भी बढ़ गया है, तो काफी इंटरेस्टिंग होता है। और इसके पहले मैच को इंडिया ने एक इनिंग्स और 132 रन से जीता है। जो क्रिकेट के बारे में नहीं जानता है वो बता दूं कि एक इनिंग से जब भी कोई मैच जीते टेस्ट मैच में तो एक बड़ी उपलब्धि होती है। इस मैच के स्टार रहे आर अश्विन, जिनकी जो बॉल्स होती हैं वो कंगना के स्टेटमेंट्स की तरह समझ में नहीं आती आजकल। और इस जीत के साथ आप देख सकते हो कि पिछले 10 सालों में इंडिया टेस्ट क्रिकेट में एक बहुत डोमिनेटिंग फोर्स बन गया है। इंडिया कभी भी इतना अच्छा टेस्ट प्लेइंग नेशन नहीं था। हम बाहर जाते थे, मैच जीतना तो दूर की बात, अगर हम ड्रॉ भी कर देते तो उसमें बहुत खुश होते थे। बट रिसेंटली जो इस जैसा इंडिया ने टेस्ट क्रिकेट में प्रोग्रेस किया है वो काफी ज्यादा सराहनीय है, क्योंकि अब ना सिर्फ हम मैच जीत रहे हैं बल्कि हमारा जो विनिंग परसेंटेज है वो किसी भी टेस्ट प्लेइंग नेशन में सबसे ज्यादा है।
Nonsense.
चलिए नॉनसेंस न्यूज से शुरुआत करते हैं। कुछ है इस हफ्ते की। पहली हुई गाजियाबाद में, जहां पर एक कोर्ट परिसर में एक तेंदुआ घुस गया और उसने लोगों पर हमला कर दिया। पूरी जगह हड़कंप मच गया। सोशल मीडिया पर भी कई सारी वीडियोस वायरल हुई जहां देखा जा सकता है कि भाई एक तेंदुआ घूम रहा है, लोगों को अटैक किया है उसने और ये सब कुछ। अब ये न्यूज काफी लोगों के लिए इंक्लूडिंग मी काफी ज्यादा अचंभित कर देने वाली थी, शॉकिंग कर देने वाली थी, क्योंकि ये गाजियाबाद में हुआ। मतलब एनसीआर की एक बड़ी सी सिटी है, आसपास कोई इतना बड़ा घना जंगल भी नहीं है जहां तेंदुए जैसा जानवर आ जाए यहां से। तो लोग बोले कि भाई इतनी बड़ी सिटी में अचानक से बीच में तेंदुआ कैसे आ गया। इसने 8 लोगों को घायल कर दिया, बाद में फॉरेस्ट ऑफिशियल्स ने पकड़कर इसको पास वाले जंगलों में छोड़ दिया। अब इसका एक पॉसिबल एक्सप्लेनेशन ये हो सकता है कि ये तेंदुआ दरअसल मालगाड़ी से आया हो। होता क्या है कि मालगाड़ी जो होती है कई बार जंगलों से निकलती है और वहां घंटों के लिए हॉल्ट कर दी जाती है, जिसमें जंगली जानवर उस पर चढ़ जाते हैं और उसी के साथ ये शहर में आ जाते हैं।
इस पर एक और थ्योरी ये है कि कई लोग कह रहे हैं कि एक नहीं दो तेंदुए थे, जिसमें एक कुछ दिनों पहले Delhi मेरठ हाईवे पर भी मरा पाया गया था। तो ये जो दो तेंदुए थे ये शहर में काफी टाइम से घूम रहे थे और कैसे आए, कहां से आए, लोग अभी इसकी जांच में लगे हैं। खैर, मालगाड़ी से याद आया, बिहार से एक काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है। आपको याद होगा बिहार में कुछ दिनों अजीबोगरीब चोरी की घटनाएं सामने आ रही थी। एक में ये हुआ था कि भाई मोबाइल टावर चोरी कर लिया था, फिर चोरों ने ट्रेन का इंजन चोरी कर लिया। अब चोरों ने कहा कि चलो कुछ और तूफानी करते हैं और उन्होंने इस बार दो किलोमीटर रेल ट्रैक चोरी कर दिया। मतलब क्या चल रहा है ये? मतलब पहले इंजन, फिर पटरी, अब बस स्टेशन बचाए, उसके बाद रेल मंत्रालय पे हमला करेंगे सीधा ये। अच्छा, बिहार से एक और इंटरेस्टिंग खबर आई, वो आई गया से, जहां पर एक सरकारी ऑफिस में कास्ट सर्टिफिकेट बनने की एप्लीकेशन आई। एक कुत्ते का कास्ट सर्टिफिकेट। हाँ, किसी ने फिरकी लेते हुए एक कुत्ते का कास्ट सर्टिफिकेट बनाने के लिए अर्जी दाखिल की और उसमें ना सिर्फ ये, उसे कुत्ते का एक आधार कार्ड भी था जिसमें उसका नाम टॉमी, उसकी मम्मी का नाम गिनी, पिताजी का नाम शेरू भी था। और ये बकलोल लोग यही नहीं रुके, उन्होंने नीचे आधार कार्ड नंबर लिखा और लिखा आधार आम कुत्ते का अधिकार। अब पहली बार जब सबने ये न्यूज सुनी तो आधे लोगों को लगा कि भाई एक जेन्युइन केस भी हो सकता है, क्योंकि कुछ लोग अपने कुत्तों को लेकर काफी ज्यादा सीरियस होते हैं, वो उसको एज अ फैमिली मेंबर ही समझते हैं। उनके कुत्ते को कुत्ता बोल के देखो, वो तुम्हें काट खाएंगे। मेरे एक जान पहचान में एक अंकल है, उनके कुत्ते का नाम पोगो है। उन अंकल का जो बेटा है वो परेशान रहता है, कहता भाई ये मेरी जायदाद खाएगा किसी दिन, <laughs> इसको ज्यादा प्यार मिलता है। मैं जब उनके घर में जाता हूं तो उनकी औलाद भिंडी खा रही होती है, पोगो चिकन खा रहा होता है। पोगो का खुद का सिंहासन है, ये बेचारा जमीन पे सोता है। कुछ कुछ डॉग लवर बहुत सीरियस होते हैं भाई, कुत्ते का अपना कमरा, अपना बेड, जायदाद में नाम, तो कास्ट सर्टिफिकेट कौन सी बड़ी बात है।
बाबा टाइम बहुत खराब आ गया है।
अच्छा, कोर्ट से ही रिलेटेड एक मस्त न्यूज आई गोवा से। अच्छा, अमूमन क्या होता है, कभी भी कोई केस जो है वो कोर्ट में जाता है तो उसके जो एविडेंसेस होते हैं उन्हें कोर्ट परिसर में एविडेंस रूम में रखा जाता है। कई बार कुछ सुराख होते हैं, कुछ नकदी होती है, सब एविडेंस रूम में रखा जाता है। तो एक चोर इस एविडेंस रूम में घुसा जहां पर किसी केस से रिलेटेड कुछ कैश वैश रखा होगा एविडेंस के तौर पर, उसने हाथ साफ कर लिया।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग घटना तब हुई जब राजस्थान के असेंबली में अशोक गहलोत जो वहां के चीफ मिनिस्टर थे, वो आने वाले साल का स्टेट बजट पढ़ रहे थे, स्पीच दे रहे थे। बूढ़ा आदमी आराम से स्लो स्लो करके ऐसे स्पीच दे रहा था, सब सुने जा रहे थे। लेकिन फिर लोगों ने नोटिस किया कि बार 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 कोरोना बोल रहे हैं अपनी स्पीच में, कोरोना, कोरोना काल ये, कोरोना काल ये। तो रियलाइज किया कि कुछ तो यहां पर गड़बड़ है। तो उनके कान में किसी ने आगे बताया कि सर आप गलत बजट पढ़ रहे हैं। हाँ, अशोक गहलोत जी अपेरेंटली पिछले साल का बजट पढ़ रहे थे, मतलब पिछले साल का बजट पढ़ दिया। और ये वो स्टेट है जिसमें आने वाले टाइम में इस साल इलेक्शन आने वाले हैं, जिसमें बजट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। खूब पोस्टर लगा के राजस्थान में बड़ा यहां पर क्रेडिट वसूला जा रहा है कि बड़ा अच्छा बजट लेके आएंगे, बड़ी मेहनत हो रही है, काम हो रहा है। इनको पता ही नहीं है कि क्या चल रहा है बजट में, दस मिनट तक गलत बजट पढ़ दिया। ये है हमारे देश के पॉलिटिक्स की हालत। भारत जोड़ो यात्रा में इतना चल दिया कि फिजिकल फिटनेस तो अच्छी हो गई, मेंटली कह नहीं सकते।
हाँ तो आने वाले साल में हम छह हज़ार करोड़ रुपए एमएलए खरीद, माफ़ कीजिएगा, हमारी पार्टी का बजट है।
अच्छा, थोड़ी देर पहले हमने पोल्यूशन की बात की थी और अगली दो पॉजिटिव न्यूज स्टोरीज जो मैं आपको इस हफ्ते सुनाऊंगा वो इसी से रिलेटेड है, जिसमें दो पावरफुल आईएएस ऑफिसर्स ने अपनी स्किल्स का इस्तेमाल करके अपने डिस्ट्रिक्ट को ओडीएफ यानी कि ओपन डेफिकेशन फ्री बनाने में मदद की। आने वाली दोनों कहानियों से आपको पता चलेगा कि एक ब्यूरोक्रेट के पास दरअसल कितनी पावर होती है सोसाइटी में एक पॉजिटिव चेंज लाने के लिए। यह है आईएएस पवन काद्यान, बिहार राज्य के कूच बिहार के डीएम। इन्हें हाल ही में इनके राज्य को स्वच्छ भारत मिशन में नेशनल अवार्ड मिला है क्योंकि इन्होंने अपने डिस्ट्रिक्ट में स्वच्छता के कुछ ऐसे काम किए हैं जो बाकी राज्यों के लिए मिसाल बन गए हैं। इन्होंने अपने डिस्ट्रिक्ट में एसडब्ल्यूएम और पीडब्ल्यूएम यानी कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के कुछ बहुत अच्छे मॉड्यूल अपनाए। इन्होंने अपने डिस्ट्रिक्ट में एसडब्ल्यूएम यूनिट चलाए, यानी कि वो गाड़ियां जो घर-घर जाकर सॉलिड वेस्ट कलेक्ट करती थी, और उस वेस्ट से इन्होंने उसको बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल में सेपरेट किया और फिर उससे वर्मी कंपोस्ट बनाया। मतलब वर्मी खाद होता है ना जो नेचुरली बनता है, उस खाद को बनाकर इन्होंने लोकल के जो किसान होते हैं उनको 10 से 12 रुपए किलो में बेचा। इससे क्या हुआ कि लोगों को एक इंसेंटिव मिला वहां पर वेस्ट को अपने डिकम्पोज करने का। और इसी की तरह इन्होंने प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के भी कई सारे तरीके अपनाए। और ऐसे ही लोकल लेवल पर स्कीम्स और कैंपेन्स चलाने से काफी चीजें बदल सकती हैं। एक अच्छा ब्यूरोक्रेट अपने डिस्ट्रिक्ट में कितना बड़ा चेंज ला सकता है, ऐसी कहानियां हमें बताती हैं। जरूरी नहीं है कि भाई कोई नेशनल लेवल पर स्कीम चले या प्रधानमंत्री आगे झाड़ू लगाए हर बार। ऐसी ही कहानी है तेलंगाना के नारायणपेट डिस्ट्रिक्ट की। काफी पिछड़ा इलाका था, यहां पर जितनी भी ग्राम पंचायत थी हार्डली कहीं ऐसा हो जहां पर टॉयलेट्स अवेलेबल हो। लोग ज्यादातर ओपनली डेफिकेट करते थे, यानी कि खुले में शौच करते थे। तभी वहां की डीएम हरिचंदा डसारी ने वहां पर पुरानी बसेस को, जो वहां पे के स्टेट ट्रांसपोर्ट की बसेस थी, उनको मोबाइल टॉयलेट्स बनाया। मोबाइल टॉयलेट्स दरअसल क्या होता है कि कभी कभी क्या होता है कि बसेस में या फिर ट्रक्स में छोटे-छोटे टॉयलेट्स बना दिए जाते हैं और उस बस या ट्रक को जगह-जगह घुमाया जाता है ताकि कभी कोई इवेंट हो, कहीं मेला लगे तो उस जगह वहां पर यूज किया जा सके और लोग खुले में शौचने ना जाए। महिलाओं को काफी फायदा होता है क्योंकि ऑब्वियसली उनको थोड़ी प्राइवेसी मिल जाती है। और इस डीएम ने ऐसे ही कई जगह मोबाइल टॉयलेट का इस्तेमाल करके अपने डिस्ट्रिक्ट को ओडीएफ यानी कि ओपन डेफिकेशन फ्री बनाया। ओपन डेफिकेशन पंचायत तो देखी होगी ना आपने, वैसे ही
क्या बोलती पब्लिक।
धीरे धीरे समझ आ रहा है कि मम्मी क्यों लड़कों से दूर रहने को बोलती थी, ताकि वो लड़के खुश रहे। <laughs> ओके, ट्विटर पे कभी भी तुम कुछ ट्वीट करो ना तो उसको फुल प्रूफ ट्वीट किया करो कि कोई सैवेज इंसान आके तुम्हारे ट्वीट को बर्बाद ना कर दे। आयरन स्पाइडर ने ट्वीट किया, Sarthak tells us about his 460 रुपए की भरपाई, मी who used YouTube vines. गद्दार धोखेबाज, दूर हो जा मेरी नजरों से। अरे हंसेंगे लोग, कहेंगे इतना बड़ा हो गया फिर भी एक्स्ट्रा क्लास के बहाने वैलेंटाइंस डे नहीं मनाता। अरे मनाने के लिए कुछ होना भी तो चाहिए। अरे वैसे तुम लोग के वैलेंटाइन के प्लान क्या है? मैंने भी वैलेंटाइन के खूब प्लान बनाया, पता है। एक बढ़िया सा गमछा मंगाया है, एक डंडा, पार्क में बैठूंगा। My life after turning 25।
कितनी खुशी हो रही है इस बात की क्योंकि आज खुशी क्या है, मैं तो एक जिंदा लाश हूँ।
मैं एक जिंदा लाश हूँ। किस चीज की खुशी, क्यों खुशी मनाऊं मैं?
जहां तक मीम्स की बात है, Rakhi Sawant I think is very underrated. काफी अच्छे अच्छे मीम दिए राखी ने। मुनाजा ने ट्वीट किया, drop in a movie name and add bathroom में in the end. Now let's find out. दम लगा के आयशा बाथरूम में, पठान बाथरूम में, मैंने प्यार किया बाथरूम में, एनीबॉडी कैन डांस बाथरूम में, कोई मिल गया बाथरूम में, बेटा बाहर निकलो जल्दी चिपकली है, मैं हूं ना बाथरूम में, <laughs> मुझसे शादी करोगी बाथरूम में। <laughs> चलो आपके थ्रू अब थोड़ी हिस्ट्री ज्योग्राफी क्लासेस ले लेते हैं। मस्त मीम्स जीरो फोर ऑन इंस्टाग्राम, सैफान अली इस बच्चे का नाम है। Watching from the city which is also known as a mini Darjeeling. Mini Darjeeling कहा जाता है बिहार के पूर्णिया को, क्योंकि वहां का जो क्लाइमेट है वो कई बार इतना सुहाना रहता है कि उसको मिनी दार्जिलिंग कहा जाता है। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात लाइव हिंदुस्तान के आर्टिकल में ये पता चली कि पहले जो दार्जिलिंग था वो पूर्णिया जिले में ही आता था लगभग सत्तर, सत्रह सौ सत्तर के टाइम पर। बाद में खैर ज्योग्राफिकल सिचुएशंस बदल गई ब्रिटिशर्स के आने के बाद, बट ये this is your answer. Arpit mail 11 ने लिखा है, मैं उस जगह से हूं जहां शजर पत्थर पाया जाता है और जिस नदी में पाया जाता है उसका पुराना नाम कर्णावती था जो बाद में कन्या हुआ। आज उसी नदी का नाम और शहर का नाम क्या है? तो नदी का नाम मुझे पता है, ये केन नदी की आप बात कर रहे हैं। अच्छा, जो शजर पत्थर है ये मिलता है बांदा में। 400 साल पहले एक अरबी व्यक्ति ने इसको डिस्कवर किया था और काफी खूबसूरत सा पत्थर होता है, जैसे आप यहां देख सकते हैं काफी खूबसूरत सा पत्थर होता है, उसमें पत्तियां और पेड़ की नक्काशी दिखती है। इनफैक्ट ये काफी इंटरेस्टिंग एक बात होती है नदियों के बारे में कि कई नदियों में कुछ नायाब पत्थर मिलते हैं। आजकल एक पत्थर जो काफी ज्यादा चर्चा में है वो है शालीग्राम पत्थर, जो नेपाल से आ रहा है और भगवान राम की मूर्ति भी उसी से बनाई जाएगी। ऐसी कई सारी नदियां होती हैं, उनमें कुछ अलग-अलग तरह के पत्थर मिलते हैं जो मार्केट में बिकते भी हैं। H R K triple zero is watching from इत्र की नगरी, द परफ्यूम सिटी। अच्छा, इत्र की नगरी इज कन्नौज, जो यूपी में पड़ता है, और वो इसलिए क्योंकि इत्र या फिर जिसको कुछ लोग अत्तर भी कहते हैं, ये काफी ज्यादा पहले बहुत फेमस था। आजकल के जो परफ्यूम आते हैं ना, ये जो डिओड्रेंट और सेंट वगैरह आते हैं, इनका जो बेस होता है वो अल्कोहल बेस होता है। पहले के टाइम पे ऑयल बेस होता था, सैंडलवुड वगैरह से, अ, इत्र बनते थे। और जो हमारे मा-, राजा महाराजा थे, खासकर मुगलों के टाइम पर, उनको बड़ा शौक होता था इत्रों का। और कन्नौज को आप देखोगे तो वो लखनऊ, कानपुर और कोई एक और सिटी है उसके बीच में पड़ता है। तो जो राजा महाराजा थे ये कन्नौज से काफी ज्यादा इत्र मंगाते थे और आज भी, अ, कन्नौज के इत्र की जो वैल्यू होती है वो मार्केट में बहुत है। तो इन्हीं कारणों की वजह से Kannauj is known as the perfume city of India. The Nishtha Pahuja is watching from the first city in the world to have an underground train network. Underground train network first city in the world, आ, इसको गूगल नहीं करूंगा बट मेरा गेस है आप लंदन की बात कर रही हैं, क्योंकि जो लंदन का अंडरग्राउंड, uh, मेट्रो है it is one of the most oldest and one of the largest in the world. Khan साहब has said, uh, if North America is a world then watching from Saudi Arabia. कुछ तो गड़बड़ है।
नहीं पता यार। से ही अगर आप भी शो में फीचर होना चाहें तो शो देखते हुए अपनी एक सेल्फी ले, उसे इंस्टाग्राम पर अपलोड करें और इन लोगों की तरह ही अपनी एक सिटी की कोई खास हिंट, कोई खास बात अपनी सिटी की बताएं हमको और हम यहां पर गैस करने की कोशिश करें। इस हफ्ते के रिकमेंडेशन के लिए झूठ क्यों बोलूं, मैंने अभी कोई किताब नहीं पढ़ी इस हफ्ते, बट हाँ, ये ISC collection of short stories, ये छोटी सी किताब है जिसमें शॉर्ट स्टोरीज का छोटा छोटा कलेक्शन है, मुझे अपने कमरे में मिल गई। तो इनमें से ही अभी कुछ पढ़ने की कोशिश करूंगा और जो अगर पसंद आई तो अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी वगैरह पे बता दूंगा या फिर अगले हफ्ते ही बता दूंगा। कैसा लगा आपको एपिसोड? उम्मीद करता हूं पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक जरूर करें। पिछले हफ्ते का एपिसोड आपको इधर मिल जाएगा। मिलेंगे अगले हफ्ते, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। टाटा बाय बाय, शब्बा खैर। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।